हेलो एवरीवन, वैसे स्टूडेंट जो खासकर Jamia Millia Islamia में या फिर अलीगढ़ मुस्लिम सिटी में या फिर कह लीजिए सीयूईटी के लिए जो भी स्टूडेंट जनरल टेस्ट का पेपर दे रहे हैं, आज हम इस वीडियो में नॉर्मली जो AMU Jamia या फिर सीयूईटी में कह लीजिए इस बार सोशल अवेयरनेस, general अवेयरनेस और करंट अफेयर का पार्ट। नॉर्मली अगर आप सिलेबस देखेंगे तो आपको सोशल अवेयरनेस, general अवेयरनेस का पेपर जो पूछा जा रहा है वो आपको पता चल जाएगा। उससे पहले कि मैं वीडियो स्टार्ट करूँ, रिमाइंड कर दूँ यहाँ पे जिस किसी भी स्टूडेंट को जामिया का BA political science, BA programme, BLLB, BB BCom, geography, sociology, psychology and AMU का बी ऑनर्स, Jamia AMU का ही BALLB, इनमें से किसी भी कोर्स का आप एंट्रेंस एग्जाम दे रहे हैं, इस Students Info के बिहाफ में मॉक टेस्ट रेडी किया गया है। अ, यानी टेस्ट सीरीज, मॉक टेस्ट नहीं बल्कि टेस्ट सीरीज कह सकते हैं, टेस्ट, टेस्ट सीरीज रेडी किया गया है। तो जिस किसी भी स्टूडेंट को ज्वाइन करना है वो ज्वाइन कर सकते हैं। ज्वाइन करने के लिए ऑलरेडी मैंने नंबर दे रखा है, आपको डिटेल बता दिया जाएगा। अ, लगभग 10 सेट रेडी किए गए हैं और बिल्कुल एंट्रेंस ओरिएंटेड है। बाकी इन शॉर्ट में मैं आपको दिखा भी रहा हूँ कि कुछ इस तरीके से पेपर तैयार किए गए हैं, तो सोच लीजिए कि पेपर का लेवल क्या है और आपकी कितना हेल्प मिलेगा आपको एंट्रेंस में। नॉर्मली जामिया का पेपर ऐसे ही देखा जाता है, ये AMU का भी, और अब तो सीयूईटी भी हो चुका है। चलिए अब हम बिना टाइम वेस्ट किए हुए क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। सो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट से चलते हैं। अगर आपको करेक्ट आंसर पता हो तो आप कमेंट भी कर सकते हैं, और बाय the way अगर हम इनकरेक्ट हो तो आप हमें भी करेक्ट कर सकते हैं, सिंपल सी बात है, और आप कमेंट कर लीजिएगा, सिंपल सी बात। अब आते हैं बिना टाइम वेस्ट किए हुए क्वेश्चन पे। फर्स्ट क्वेश्चन ये कह रहा है कि name the body which frame the constitution of India of independent India, मतलब किस बॉडी के थ्रू जो है इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन फ्रेम किया गया है। तो फर्स्ट का जो करेक्ट आंसर अगर आप ढंग से देखेंगे तो इसका जो जो करेक्ट आंसर होगा फर्स्ट का वो आपका ऑप्शन ए होगा, यानी कि ड्राफ्टिंग कमेटी। अब आते हैं अगले क्वेश्चन पे। Initially how many members were the part of the constituent assembly, यानी कि जब हमारा कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली बना था, एक तो सवाल ये भी पूछा जा सकता है कि फर्स्ट कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली का फर्स्ट मीटिंग कब हुआ था, कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली का फर्स्ट मीटिंग कब हुआ था, आप उसका आंसर कर लीजिएगा। खैर सेकंड का करेक्ट आंसर जो होगा वो आपका सी होगा। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड पे। थर्ड हमारा यहाँ पे ये कह रहा है कि what was the number of article at the time of commencement of constitution, मतलब हमारा जब कॉन्स्टिट्यूशन बन रहा था उस टाइम uh, कितने आर्टिकल थे। सो क्वेश्चन नंबर थर्ड का जो करेक्ट आंसर वो आपका ऑप्शन सी होगा, 395 था इनिशियली में। आज टोटल करंट के हिसाब से टोटल कितने आर्टिकल है वो आप कमेंट कर दीजिएगा। और अब मतलब अभी करंट में टोटल नंबर ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन कितने आर्टिकल के लिए वो आपको बताना है। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन है कह रहा है which of the following schedule of constitution of India deal with the matters like the formation of new states, यानी न्यू स्टेट्स को लेकर कौन सा शेड्यूल, किस शेड्यूल में, में बात किया गया है। तो फोर्थ का करेक्ट आंसर जो है यहाँ पे फर्स्ट शेड्यूल में, आप फर्स्ट शेड्यूल में ही देखेंगे तो 28 स्टेट्स और 8 यूटीज़ के बारे में बात किया गया है। अब आते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन यहाँ पे कह रहा है कि which house is called the upper house of the parliament.
ये इंपॉर्टेंट सवाल है। इसका जो करेक्ट आंसर होगा यहाँ पे आपका ऑप्शन बी होगा, राज्यसभा। मैं आपको भी टाइम दे रहा हूँ ताकि आप भी आंसर कर सकें। और अब आते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन कर रहा है the original constitution of India fixed how many जजेस फॉर द सुप्रीम कोर्ट। अब थोड़ा सा मैं आपको पूरा भी दिखा देता हूँ। सुप्रीम कोर्ट तो सिक्स का मतलब इनिशियली अगर हम बात करें तो कितना फिक्स किया गया है ओरिजिनल में, तो सिक्स का करेक्ट आंसर होगा दैट इज आपका एट। अब आते हैं अगले क्वेश्चन पे। ए जज ऑफ हाई कोर्ट, यानी कि आपको जो पॉलिटिकल के लिए दे रहे हैं, ज्योग्राफी के लिए दे रहे हैं, बी एल एल बी के लिए दे रहे हैं, उनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। कह रहे ए जज of a high court can resign from his her office by writing to, यानी कि हाई कोर्ट का जो जज है वो रिजाइन कहाँ दे सकते हैं और कहाँ अपने रिजिग्नेशन दे सकते हैं। सेवन का करेक्ट आंसर होगा यहाँ पे सी होगा, प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया। और अब आते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन कह रहा है who appoint the जज ऑफ सुप्रीम कोर्ट, यानी सुप्रीम कोर्ट के जज को अपॉइंट कौन करते हैं। तो एट का करेक्ट आंसर जो होगा यहाँ पे that is supreme court collegium. ये एक आपको देखना पड़ेगा थोड़ा सा। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन पे। कह रहा है in the first general election to the Lok Sabha 1952 how many national parties were. तो नाइन का जो करेक्ट आंसर होगा यहाँ पे दैट इज़ आपका फोर्टीन। इनिशियली टोटल नाइन आर्टिकल थे, सॉरी फोर्टीन, यानी कि टोटल इनिशियल में फोर्टीन मेंबर थे। अब आते हैं अगले क्वेश्चन पे। uh, अगला क्वेश्चन कर in which state EVM were use for the first time in the general election entire state to the assembly. तो टेन का करेक्ट आंसर जो होगा यहाँ पे दैट इज सी। कुछ कुछ में जो है थोड़ा सा कंफ्यूजिंग लग रहा है मुझे भी, तो आप मुझे भी करेक्ट कर सकते हैं। बाकी है कि नेक्स्ट जो वीडियो आने वाला होगा उसमें हंड्रेड परसेंट चीज़ें सब कुछ करेक्ट हो। इसमें भी बहुत सारे करेक्ट ही है, कुछ ही इनकरेक्ट थोड़ा सा कन्फ्यूज हो रहे हैं। अब आते हैं अगले क्वेश्चन पे। कह रहा है from which constitution did our constitution borrow concept of direct DPSP. Simple सी बात है, यानी डीपीएसपी किस स्टेट से लिया गया है। चार ऑप्शन है यहाँ पे, करेक्ट आंसर जो होगा यहाँ पे आयरलैंड होगा। और अब आते हैं अगले क्वेश्चन पे। कह रहे who appoint the member of UPSC. UPSC यानी कि जो मेंबर होते हैं यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन, उसके कौन अपॉइंट करते हैं। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा दैट इज आपका प्रेसिडेंट। आप जानते हैं कि जितने भी कमीशंस हैं उनके हेड को कह लो, कह लीजिए मेंबर कह लिए, चीफ मेंबर कह लिए, वो प्रेसिडेंट ही अपॉइंट करते हैं। अब आते हैं अगले क्वेश्चन पे। कर रहा है the state of Bombay was split into two states that is Gujarat and Maharashtra in the year, मतलब किस साल में। तो थर्टीन का करेक्ट आंसर जो होगा दैट इज आपका ए होगा नाइनटीन सिक्सटी में। अब नेक्स्ट क्वेश्चन पर कह रहे हैं who appoint the secretary general of the Lok Sabha. Lok Sabha के सेक्रेटरी जनरल कौन अपॉइंट करते हैं। तो फोर्टीन का करेक्ट आंसर जो होगा यहाँ पे दैट इज स्पीकर. स्पीकर काफ़ी पावर होता है, तो लोकसभा तो आपको अच्छे से देखना ही है, लोकसभा राज्यसभा अच्छे से देखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर रहा है which of the following event compel Gandhi ji to launch the civil disobedience movement. तो फिफ्टीन का करेक्ट आंसर जो होगा यहाँ पे आपका दैट इज रॉलेट एक्ट। अब आते हैं अगले क्वेश्चन पे।
अगला क्वेश्चन क्या है कि which among the following is not a correct pair, इनमें से कौन जो है करेक्ट पेयर नहीं है। सिक्सटीन का करेक्ट आंसर जो है यहाँ पे एलिफेंट, एलिफेंट के वह कहाँ है, तो ये इनके द्वारा नहीं बनाया गया था, ये इनकरेक्ट है, बाकी जो है वो करेक्ट है। और अब आते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन यहाँ पे कह रहा है कि who, which among the following Kavya of Sanskrit deal with the court intrigues and access to the power of Chandragupta Maurya. तो सेवनटीन का करेक्ट आंसर जो होगा यहाँ पे दैट इज आपका डी होगा, मुद्ररक्षा। अब आते हैं अगले क्वेश्चन पे, करें on which of the following system of Hindu philosophy Shankaracharya wrote commentary in ninth, ninth century AD, यानी किसके ऊपर लिखा गया था। तो एटीन का करेक्ट आंसर जो होगा यहाँ पे दैट इज डी, उत्तर मीमांसा के नाम पे। अब आते हैं अगले क्वेश्चन पे, यहाँ पे कह रहे हैं कि the eighth century tri, tripartite power struggle who among the following, यानी किसमें, यानी तीन लोगों जो है सिंपल सी वो एटीन से एट, एट सेंचुरी में जो है ये तीनों एक दूसरे के लिए स्ट्रगल कर रहे थे। ये साउथ वाले रीजन का सवाल है बेसिकली। तो नाइनटीन का correct answer that is B, Chalukya, Pallava and Pandyas. और अब आते हैं अगले क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे देख सकते हैं, कह रहा है which among the following is not correct, इनमें से कौन जो है वो कर, इनकरेक्ट है, सिंपल सी बात है। तो ट्वेंटी का करेक्ट आंसर होगा यहाँ पे that is capital of Videha kingdom is Mithila, ये गलत है, मिथिला तो आपको बिहार में लिख जाएंगे। अब आते हैं अगले क्वेश्चन पे, कह रहा है विच अमंग द फॉलोइंग या ऐसे which king started organisation of Kumbh fair at Allahabad, यानी कौन सा राजा स्टार्ट किए थे, तो हर्षवर्धन होंगे बिल्कुल। ट्वेंटी फर्स्ट का करेक्ट आंसर होगा दैट इज हर्षवर्धन। और अब आते हैं अगले क्वेश्चन पे, कह रहा है उपनिषद आर बुक ऑन, ट्वेंटी टू का करेक्ट आंसर यहाँ पे होगा दैट इज फिलोसफी पे था। अब आते हैं अगले क्वेश्चन में, who are the first Indian ruler who had territory outside India, मतलब जिनका टेरिटरी इंडिया से बाहर था किनके टाइम में, तो ट्वेंटी थ्री का करेक्ट आंसर यहाँ पे दैट इज कनिष्क का था। और अब आते हैं अगले क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है which of the following statement is wrong, इनमें से कौन सा स्टेटमेंट रॉन्ग है। ट्वेंटी फोर का करेक्ट आंसर जो होगा यहाँ पे that is Ashoka the great Mauryan king died in, died in three twenty thirty two, ये गलत है, एक बार करेक्ट कर लीजिएगा, बी जो है इसका इनकरेक्ट होगा। और अब आते हैं अगले क्वेश्चन पे। अब यहाँ पे थोड़ा इंग्लिश के सवाल हैं। सिनोनिम हॉर्न का सिनोनिम आपको बताना है, क्योंकि आपको पता ही है कि सब पूछे जाते हैं। तो ट्वेंटी फाइव का करेक्ट आंसर यहाँ पे बिगल होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन का है बैरियर का सिनोनिम क्या हो सकता है, ट्वेंटी सिक्स का करेक्ट आंसर यहाँ पे डी होगा। अब आते हैं अगले क्वेश्चन पे, कह रहा है find out the word opposite in the meaning of given, यानी कि अपोजिट आपको बताना है। तो ब्लाइंडनेस का क्या होगा अपोजिट, ट्वेंटी सेवन का करेक्ट आंसर यहाँ पे सी होगा विस्ता। नेक्स्ट क्वेश्चन कर however increasing motivation beyond on dash level, तो ट्वेंटी एट का करेक्ट आंसर जो होगा यहाँ पे दैट इज ऑप्टिमल. और अब आते हैं अगले क्वेश्चन पे।
अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 29, कर intend to dash a dysfunctional results. तो 29 का करेक्ट आंसर यहाँ पे प्रोड्यूस होगा, इंग्लिश का सवाल है, बाकी तो इंग्लिश में सिंपल सी बात आपको ध्यान देना पड़ेगा। और अब आता है क्वेश्चन नंबर 30, यहाँ से मैंने इंग्लिश का सवाल किया है, बाकी आगे के देखनी है। अगला क्वेश्चन है because it is dash by an increase level of anxiety. 30 का करेक्ट आंसर होगा दैट इज एकम्पेंड। तो इस वीडियो में हम 1 से लेकर 30 तक ही डिस्कस कर रहे हैं, बाकी अगले वीडियो में थोड़ा डिटेल से डिस्कस करके आपको बताएंगे। लेकिन मैं ये जरूर कहूँगा, अगर आपको सोशल अवेयरनेस, general अवेयरनेस और करंट अफेयर इवन थोड़ा रीजनिंग और इंग्लिश के पार्ट से अगर आपको अपकमिंग और भी वीडियो चाहिए कमेंट कर दीजिएगा। बाकी मॉक टेस्ट जिनको भी ज्वाइन करना है वो मैसेज कर लेंगे। Thank you.